इस साल का नया हल्दी बिक्री सीजन शुरू हुए एक महीना हो चुका है। बाजार में अच्छी क्वालिटी वाली हल्दी की बाढ़ आ गई है और हल्दी में तेजी भी देखने को मिल रही है। इसीलिए एक महीने में हल्दी के भाव में दो हजार रुपये प्रति क्विंटल का सुधार हुआ है। पिछले तीन साल की तुलना में हल्दी के अच्छे दाम मिल रहे हैं, जिसको लेकर फिलहाल उत्पादक किसानों में संतुष्टि का माहौल है। वहीं देश और प्रदेश में जनवरी के मध्य से हल्दी की कटाई शुरू हो गई थी, लेकिन इसमें ज़्यादा तेजी नहीं आई थी। इसीलिए प्रतिदिन चार से पाँच हज़ार बोरी बाजार में आ रही थी। लेकिन फरवरी के पहले सप्ताह से हल्दी की कटाई में तेजी आ गई और फरवरी के मध्य से प्रतिदिन पंद्रह हजार बोरी से अधिक की आवक बाजार समिति में देखने को मिल रही है। वहीं व्यापारियों का कहना है कि एक महीने में लगभग दो लाख बोरी हल्दी बिक चुकी है। इस साल हल्दी की बिक्री का मौसम फरवरी में शुरू हुआ। सीजन की शुरुआत में हल्दी की ग्रेड के आधार पर कीमत तेरह हजार रुपये से तेईस हजार रुपये प्रति क्विंटल थी। दरअसल पिछले साल की तुलना में बिक्री शुरू होने के बाद से ही हल्दी के बेहतर दाम मिले हैं, इसीलिए किसान हल्दी बेचने की योजना बना रहे हैं। बारिश की कमी के बावजूद किसानों ने कड़ी योजना के साथ क्वालिटी वाली हल्दी उगाई है, इसलिए बाजार में अच्छी क्वालिटी वाली हल्दी बिकने लगी है और हल्दी की अच्छी मांग और डिमांड है और हल्दी को अच्छा भाव भी मिल रहा है। वहीं वर्तमान में पश्चिमी महाराष्ट्र और कर्नाटक के किसान बिक्री के लिए हल्दी बाजारों में लेकर आ रहे हैं। नांदेड़, वसमत, जलगांव समेत अन्य इलाकों से हल्दी अभी बाजार समिति में आना शुरू हो नहीं हुई है, लेकिन वहीं देखा जाए तो हल्दी की आवक मार्च के दूसरे तीसरे सप्ताह से शुरू हो जाएगी। हल्दी की कीमत में सुधार से हल्दी उत्पादक किसानों में फिलहाल संतुष्टि का माहौल है। व्यापारियों ने संभावना जताई है कि आने वाले समय में हल्दी की कीमतों में स्थिरता देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.